सभी को नमस्कार। आप सभी का स्वागत है हमारी टुटोरिअल वीडियो में, जो आपको मदद करेगी LogisticMart ऐप से टेम्पो राइडर के रूप में जुड़ने में। सबसे पहले आपको साइन अप प्रक्रिया को पूरा करना होगा। यहाँ पर आप राज्य और शहर का चयन करें, अपना नाम, व्यवसाय का नाम, ईमेल आईडी और सेवा का प्रकार यानी परिवहन और टेम्पो सबमिट करें। साइन अप बटन पर क्लिक करें और ओटीपी की प्रतीक्षा करें। अब अपने मोबाइल नंबर पर भेजे गए ओटीपी को दर्ज करें। आपको होम पेज पर पुनः निर्देशित किया जाएगा, जहां आप टेम्पो राइडर के रूप में आगे की पंजीकरण प्रक्रिया पूरी कर सकते हैं। टेम्पो राइडर बनने के लिए नीचे स्क्रॉल करें। आप टेम्पो राइडर बनने की प्रक्रिया पढ़ सकते हैं। यदि आप टेम्पो राइडर के रूप में LogisticMart ऐप से जुड़ते हैं तो आपको कुछ लाभ मिल सकते हैं। केवाईसी जमा करने के लिए आपको आवश्यक दस्तावेजों की सूची। जानें कि आप ऐप के माध्यम से दैनिक टेम्पो सवारी से कैसे अधिक कमा सकते हैं। टेम्पो राइडर के लिए नियम और शर्तें पढ़ें। आप रुपए का भुगतान कर सकते हैं। ऑनबोर्डिंग शुल्क के रूप में पंद्रह सौ रुपये शामिल है। पाँच सौ प्लेटफॉर्म शुल्क और बाकी रू। खाता बंद करने के समय एक हजार रुपये वापस हो जाएगा। आप ऐड अमाउंट पर क्लिक करके राशि दर्ज करके सबमिट बटन दबाकर राशि को अपने वॉलेट में जोड़ सकते हैं। अब भुगतान विकल्प चुनें, यानी रू पंद्रह सौ जारी रखें पर क्लिक करें और अतिरिक्त राशि आपके वॉलेट में दिखाई देगी। अपने केवाईसी दस्तावेज अपलोड करने के लिए प्रोफाइल सेक्शन खोलें। सबसे पहले अपने पैन कार्ड की फोटो और नंबर अपलोड करें। आधार कार्ड की सामने की फोटो और नंबर अपलोड करें। अब आधार कार्ड की पिछली फोटो जोड़ें। ड्राइविंग लाइसेंस और नंबर अपलोड करें। प्रदूषण प्रमाण पत्र फोटो और नंबर जमा करें। नंबर प्लेट फोटो और नंबर अपलोड करें। अब आप वाहन का पंजीकरण प्रमाण पत्र आरसी फोटो और नंबर डालें। वाहन का परमिट फोटो और नंबर अपलोड करें। पासबुक फोटो और खाता संख्या डालें। वाहन का बीमा फोटो और उसका नंबर अपलोड करें। सफल दस्तावेज अपलोड होने के बाद उन्हें सत्यापन प्रक्रिया से गुजरना होगा और पूरा होने पर आपको सूचित किया जाएगा।
आपको अपने नए परिवहन और टेंपो लीड की वास्तविक समय सूचना मिल सकती है। लीड विवरण की जांच करें और अपनी पसंद के अनुसार सवारी को स्वीकार या अस्वीकार करें। सवारी स्वीकार करके आप ग्राहक का विवरण देख सकते हैं, यानी बुकिंग की तारीख, शिफ्टिंग की तारीख, पिकअप और ड्रॉप की तारीख, पिकअप और ड्रॉप का पता, बिल विवरण आदि। सवारी रद्द करने के लिए कैंसल बुकिंग पर क्लिक करें और सवारी स्वीकार करने के लिए कंटिन्यू टू राइड पर क्लिक करें। कंटिन्यू टू राइड दबाकर आप पिकअप स्थान पर नेविगेट कर सकते हैं। एक बार जब आप पिकअप स्थान पर पहुंच जाएं तो अराइव्ड एट लोकेशन बटन को स्वाइप करें। सवारी शुरू करने के लिए ओटीपी दर्ज करें। यदि आपसे शुल्क लिया गया है तो अतिरिक्त राशि, अतिरिक्त मील, टोल दर्ज करें और सवारी पूरी करें। ग्राहक भुगतान ऑनलाइन या नकद में कर सकता है। यदि कैश मोड चुना गया है तो अब आप ग्राहक से नकदी एकत्र कर सकते हैं। एक बार जब आपको राशि मिल जाए तो यस बटन पर क्लिक करें और यात्रा पूरी करें। होम पेज पर लौटकर आप बुकिंग अनुभाग में अपनी हाल की बुकिंग की जांच कर सकते हैं और ग्राहक रेटिंग और फीडबैक, यदि कोई हो, के साथ बुकिंग सारांश की जांच कर सकते हैं। तो यह हमारे वीडियो का अंत था और हमें उम्मीद है कि यह आपको LogisticMart ऐप से जुड़ने में मदद करेगा और आपके लिए टेम्पो राइडर के रूप में प्लेटफॉर्म में शामिल होना आसान बना देगा। कृपया वीडियो को लाइक करें और हमारे नए वीडियो पर नए अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।